नमस्ते किसान भाइयों, मैं किसान पुत्र आपका स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे कम पानी में आलू की खेती कैसे की जाए। किसान भाइयों, यह वीडियो मैंने किसानों से चर्चा और आलू के जानकारी रखने वाले वैज्ञानिकों से जानकारी इकट्ठा कर कर बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आपके यहाँ कम पानी गिरा हो फिर भी आप आलू की खेती करना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आज आपको तीन सबसे सटीक तरीके बताऊंगा। पहला तरीका है अगेती वैरायटी। अगेती वैरायटी मतलब जल्दी परिपक्व होने वाली वैरायटी। यह वैरायटी सत्तर से पिचहत्तर दिन में परिपक्व हो जाती है। सत्तर से पिचहत्तर दिन में परिपक्व होने के कारण इसमें दो से तीन सिंचाइयाँ कम लगती है। जो हमारा मुख्य आलू होता है सौ से एक सौ दस दिन का, उसके तहत इसमें दो से तीन सिंचाइयाँ कम लगती है, तो हमारा दो से तीन सिंचाइयाँ का पानी बचेगा। अगेती वैरायटी को लगाने का समय 15 सितंबर से 10 अक्टूबर तक रहता है। बाज़ार में बहुत सारी अगेती वैरायटियाँ हैं, लेकिन मुख्य जो अगेती वैरायटी है मैं उनके नाम आपको बताना चाहता हूँ। कुफरी पुखराज, कुफरी चंद्रमुखी, कुफरी अशोका, कुफरी लवकार, कुफरी सतलुज और बहुत सारी वैरायटियाँ उपलब्ध है। आप इसके बारे में जानकारी आलू के अनुसंधान केंद्र से भी ले सकते हैं। दूसरा तरीका है स्प्रिंकलर। आजकल जो प्रचलन में है वो है मिनी स्प्रिंकलर। तो मिनी स्प्रिंकलर से हम कैसे बचा सकते हैं पानी? तो किसान भाइयों, जो हम आम तरीके से आलू की खेती करते हैं, जिसमें हम सिंचाई या मेड़ों में देते हैं, पानी खुला छोड़ देते हैं खेतों में, तो उसके तहत स्प्रिंकलर इरिगेशन से 50 से 80 परसेंट तक पानी हम बचा सकते हैं। और स्प्रिंकलर के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसके लिए मैंने एक वीडियो अपने चैनल में डाल रखा है, आप उसे भी देख सकते हो। तीसरा तरीका क्या है किसान भाइयों? तीसरे तरीके में हम ज़मीन की नमी का उपयोग करेंगे। ज़मीन की नमी के उपयोग से क्या मतलब है? जैसे हम खरीफ की कटाई करते हैं, जैसे हमारे खेत में सोयाबीन लगी है, सोयाबीन की कटाई के बाद हमारे खेत में नमी बनी रहती है, तो हमें उस नमी का उपयोग करना है। सोयाबीन की कटाई करके, हकाई जुताई करके हमें जल्द से जल्द अगेती वैरायटी लगा देनी चाहिए, जिसका समय मैंने आपको बता दिया है, 15 सितंबर से 10 अक्टूबर के बीच में यह वैरायटी लग जानी चाहिए। तो हम ज़मीन की नमी का उपयोग करके भी एक सिंचाई कम कर सकते हैं। तो ये था किसान भाइयों तीसरा और आखिरी तरीका। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और आप किस विषय पर वीडियो चाहते हैं हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.